ब्लॉक पंचायती राज विवस्था ग्रामीर भारत की स्थानिय स्वशासन की प्षणाली है गाओं का जमीनी स्थर पर विकास हो इसलिए सभी राज्यों में स्थानिय स्थर पर ग्रामीर क्षेत्रों में पंचों और सरपंचों को नियुक्त किया गया है सभी ग्रामेर्ट शेत्रों का विकास हो ये सुनिश्चित करने के लिए पंचायती राज विवस्था की त्री स्तरिये सनरचना की गई पंचायती राज की त्री स्तरिये सनरचना में ग्राम स्तर से उपर अर्थात मध्यवर्ती स्तर पर ब्लॉक पंचायत होती है ब्लॉक पंचायद को पंचायद समिती तथा प्रखंड स्तरिये पंचायद के नाम से भी जाना जाता है ब्लॉक पंचायद की भूमिका एक जिले के अंदर कई तहसील या प्रखंड होते हैं पंचायद समिती भारत में तहसील स्तर पर एक स्थानिय सरकारी संस्था है काम करती हैं जिन्हें विकास खंड कहा जाता है पंचायत समिती ग्राम पंचायत और जिला प्रशासन के बीच की कड़ी का काम करती है पंचायत समिती का चिनाव इन विकास खंडों में जन संख्या के आधार पर पंचायत समिती के सदस्यों की संख्या का चिनाव किया जाता है लगभग 5,000 की आबादी पर एक पंचायत समिती सदस्य को चिनने का प्रावधान है इन सदस्यों का चिनाव ग्राम पंचायतों के सदस्यों की तरह ही सीधे तोर पर जिनता करती है इनी पंचायत समिती के सदस्यों द्वारा ब्लॉक स्तर पर ब्लॉक प्रमुक पंचायत समिती के अध्यक्ष यानी प्रेजिडेंट का चिनाव किया जाता है और इन्ही अध्यक्षों की सहायता से सभी योजनाएं बनाई जाती है ब्लॉक पंचायद की जिम्मिदारियां ब्लॉक पंचायद के विभिन्नकारे होते हैं जो इस प्रकार है केंद्र तथाग राज्य सकार इवं जिला परिशित द्वारा सौपे के कार्यों को पूरा करना ब्लॉक पंचायद की जिम्मिदारी है पंचायद समिती का वार्षिक योजना बजट पेश करना और कृशी इवं उद्ध्यान का विकास करना ब्लोग पंचायत की जिम्मेदारी है किसान खेटी की नई योजनाओं को अपना सके इसके लिए प्रिशिक्षन का इंतजाम करना ब्लोग पंचायत का दैत हो है गरीबी उन्मूलन कारिक्रम एवं स्कीमों का आयोजन करना ब्लॉक पंचायद का कार्य है पशुपालन एवं पशुचिकित्सा सेवा का विकास एवं विस्तार करना भी ब्लॉक पंचायद का कार्य है ग्रामीर आवास योजनाओं का कार्यानवयन तथा खादी ग्राम एवं कुटीर उद्ध्यों को प्रोच साहित करना ब्लॉक पंचायद का दायत्व है ग्रामीरों के लिए जल की व्यवस्था करना तथा जल संडरक्षा एवं जलापूर्ती योजनाओं ब्लॉक पंचायद के कार्य है शिक्षा के लिए प्रात्मिक विद्याले भवनों का नर्मान तथा मरम्मत करवाना भी ब्लॉक पंचायद का उत्तर दायत्व है स्वास्त एवं परिवार कल्यान कारिक्रमों को संचालिक करना तथा महिलाओं एवं बच्चों के विकास कारिक्रमों का निर्मान करना ब्लॉक पंचायद के कार्य है प्राक्रतिक आपदाओं के दौरान जोखिम लोगों को राहत प्रदान करना भी ब्लॉग पंचायत के उत्तरदायत वहें कमजोर वर्गों विशेशकर SCST वर्ग के कल्यान हितु सरकार द्वारा चलाए गई योजनाओं से अवगत कराना भ्लॉग पंचायत का उत्तरदायत्व है पंचायत समिती के कारे इवम दायत्व पंचायती राज अधिनियम द्वारा पंचायत समिती को महत्पूर्ण जिम्मिदारियां दी गई है विकास खंड स्तर पर ग्रामीड जरूरतों के हिसाब से पंचायत समिती योजनाओं बनाती है जिससे ग्रामीड ख्षेत्रों का संपूर्ण विकास हो सके आपकी सोच आपका विश्वास तै करेगा गाउं का विकास